लोग सबब चुनाओ परणामों को लेकर एकजिट पॉल के आंकडों को उप मुखे मंत्री सचन पालेट ने नकाड़ दिया है पालेट ने कहा कि सभी एकजिट पॉल बीजेपी के पक्ष में आ रहे हैं और ये बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने का एक कारिक्रम है और इस मांग को चुनावायों को देखना चाहिए और निश्पक्ष होकर काम करना चाहिए। मुझे रखता है कि हमें मैं कल देख रहा है एक डिपणी इसे सजन ने कहा कि ऐसा कोई एकजिट पोल नहीं है जो बीजे प्यास तक हारी हो तो भारतियंता पार्टी हमेशा एक माहोल निर्मान करने में आगे रहती है लेकिन हकीकत मदाता जानता है ना टीवी चैनल जानते है ना सटोरिय जानते हैं और ना जिट पोल वाले जानते हैं हकीकत डिपों में बंध है हमें लगता है कि जनादेश कांग्रेस के पक्ष में आएगा और 23 मही को मदगना के बाद सभी विपक्ष के दल मिलेंगे सुने गांदी जी ने बैटक बुलाई है मुझे पूरा विश् है कि बहुत से सवाल इस पूरे साच रण के मद्दान के दौरान उठे उनका संतोशनक जवाब देने की जमेदारी निर्वाचन आयोक की है निर्वाचन आयोक को निर्भै होके निश्पक्ष होके निडर होके अपना काम करना चाहिए और EVMs हो मदगना हो सुरक्षा हो उन तमाम चीजों पर देश की निजर है मैं उमीद करता हूं कि दौरान आयोक अपनी जमेदारी को पूरी निश्पक्षा से निवाए